हेलो एवरीवन, मैं हूं Jayesh Rajgor और स्वागत है आप सभी का इस नए इंटरेस्टिंग यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों हम पढ़ रहे हैं TYBCom sem 5 का business economics और ये है दोस्तों मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन सीरीज का लेक्चर नंबर 2। बस इतना पढ़ लीजिए और काम फिट, मामला हिट और पेपर सुपर हिट हो जाएगा। जरा भी टेंशन नहीं लेना है। शॉर्ट कोड्स, टिप्स और ट्रिक्स के साथ आप हमारे चैनल पर बने रहिए और प्यार बरकरार रखिए। दोस्तों हमारा चैनल जो है वो 92,000 सब्सक्राइबर्स क्रॉस कर चुका है और आपके प्यार के साथ ही ये हमारी छोटी सी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली जो है वो आगे बढ़ रही है। दोस्तों जरूर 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 चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, क्योंकि यहां आपको लगातार ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहेंगे। दोस्तों आज हम मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन की सीरीज में social infrastructure पर बात करने वाले हैं और आज का जो वीडियो है it is about the explain the role of social infrastructure with reference to family welfare. यानी यार Family Welfare ओरिएंटेड कौन सी ऐसी योजनाएं हैं जो सरकार ने लाई हैं और social infrastructure को बढ़ावा देने के लिए Family Welfare ओरिएंटेड क्या-क्या काम सरकार ने किए हैं। ये कई अलग-अलग योजनाएं हैं शॉर्ट कोड के साथ, टिप्स और ट्रिक्स के साथ। चलिए आज के इस आंसर को पढ़ लेते हैं। दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आप लिख पाएं अच्छे से। ठोकोलॉजी करनी हो, फेकोलॉजी करनी हो या दिमाग से इंफॉर्मेशन का भंडार भरना हो, आप अच्छे से लिख पाएं, इसीलिए इस वीडियो को जरूर पूरा देखिएगा। दोस्तों बात करें सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन बहुत जरूरी है, पैकेजिंग आंसर की बहुत जरूरी है और यहां पर, अ, मैंने छोटा सा एक इंट्रोडक्शन जॉट डाउन किया है, अ, जरा गौर फरमाइएगा। Public health care services are an essential requirement for achieving economic development, यानी बहुत जरूरी होता है पब्लिक सर्विसेज का और हेल्थ केयर सर्विसेज का, अ, अच्छा होना ताकि आपका देश भी अच्छा बन सके, तरक्की कर सके। Health care services are also provided by private sector, यानी कई प्राइवेट अस्पताल भी आपके आसपास तो देखे ही जाते हैं, तो प्राइवेट सेक्टर भी ये सुविधाएं जो है वो प्रोवाइड करवाता है। Hence it is a merit good, but in a developing country not many people can afford expensive private health care. तो बात यहां से शुरू होती है। होता यह है कि प्राइवेट सेक्टर वाले भी तो हॉस्पिटल वगैरह खोलकर बैठे हैं और बहुत अच्छे से सुविधाएं दे रहे हैं, लेकिन एक डेवलपिंग कंट्री जैसे कि इंडिया, यहां पर हर कोई प्राइवेट इलाज जो है वो अफोर्ड नहीं कर पाता और इसीलिए सरकारी हेल्थ केयर फैसिलिटीज का होना बहुत जरूरी हो जाता है। यही है अपना answer. Therefore most people use public health care services. India has a vast and elaborate network of public health care system. आज के इस वीडियो में हम रेफरेंस टू Family Welfare पर ही बात करने वाले हैं और कैसे हम हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर को सुधारने की लगातार कोशिश कर रहे हैं और किस तरह से आगे बढ़ रहे हैं। दोस्तों हमारा क्वेश्चन है आज का बड़ा ही सिंपल, social infrastructure का role with reference to Family Welfare. Answer का नाम PRN, आंसर का नाम PRN, आंसर का नाम PRN। अरे आंसर का नाम PRN, कुल मिलाकर के 7 पॉइंट्स का ये आंसर बनता है। बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही प्यारा सा। याद रखिए ये योजनाएं हैं अलग-अलग जिनके जरिए social infrastructure को सुधारने की कोशिश की जा रही है। सबसे पहले Pradhan Mantri Swsthya Suraksha Yojana, Pradhan Mantri Swsthya Suraksha Yojana के अलावा पुअर पेशेंट्स, जी हां Poor Patients-Financial Support, इसके अलावा Rashtriya Swasthya Bima Yojana, Then there is reproductive, maternal, newborn, child and adolescent health. तो यहाँ पर मैटरनिटी से रिलेटेड कई सुविधाएं सरकार दे रही है आ, महिलाओं के लिए। National Health Mission भी है इसके अलावा, और National Programme for Health Care of Elderly, और आखिर में एन से National Health Policy 2017। तो एन से यहाँ पर तीन पॉइंट्स निकल करके आते हैं दोस्तों, जरूर इन्हें नोट डाउन कीजिएगा। कुल मिलाकर के सात points. PRN, role of social infrastructure with reference to family welfare. चलिए अब हर पॉइंट को बारीकी से समझ लेते हैं, किस पॉइंट में कितना आपको लिखना है वो भी समझ लेते हैं, किस योजना में क्या खास किया गया है वो डाल लेते हैं नजर। दोस्तों सबसे पहले पॉइंट की बात करूं तो यहां पर पहला पॉइंट आता है Pradhan Mantri Swsthya Suraksha Yojana का, पीएमएसएसवाई। याद रखिए स्वास्थ्य सुरक्षा योजना 2003 में आई थी। कब आई थी भैया? 2003 में आई थी। Yes, it was announced in 2003 with the objective of correcting regional imbalance. क्या हो रहा था, कई जगहों पर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बेहद अच्छा था और कई राज्यों में बहुत ही खस्ता हाल था, बहुत प्रॉब्लम हो रहे थे। कई ऐसे राज्य थे जैसे कि यूपी बिहार की बात करें तो हेल्थ हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर पर उतना ज्यादा तवज्जो नहीं था, बहुत ज्यादा खस्ता हाल हालत चल रही थी। कई राज्य ऐसे थे जहां पर सुविधाएं अच्छी भी थी। तो ये रीजनल जो इंबैलेंस था ना, उसे सुधारना एक मकसद था दोस्तों, ऑब्जेक्टिव था। याद रखिए क्वालिटी ऑफ मेडिकल एजुकेशन को इंप्रूव करना था हमें, एम्स के माध्यम से अलग अलग अस्पताल को सेटअप करना था, and upgrading government medical colleges in phases. Currently 6 AIIMS are functional, और अब तो कई मोदी सरकार ने खोल भी दिए हैं नए AIIMS. One is under construction and 13 more have been announced. तो इस प्रकार से Pradhan Mantri Swsthya Suraksha Yojana में स्वास्थ्य की सुरक्षा का महत्व समझा गया है और इसी के जरिए एजुकेशनल सिस्टम जो है हेल्थ एजुकेशन का, उसे भी बढ़ावा देने की कोशिश की गई है। बढ़ते हैं दोस्तों आगे, PRN के अंदर अगले पॉइंट की बात करूं तो ये भी पी से ही है और नाम में ही इसका काम छुपा हुआ है, Poor Patients-Financial Support. क्या? Poor Patients-Financial Support, यानी जो गरीब हैं, जो मजदूर हैं, जो लेबर्स हैं, वर्कर्स हैं, फार्मर्स हैं, जो गरीब लोग हैं, जो महंगी हेल्थ केयर फैसिलिटीज अफोर्ड नहीं कर पाते, उनको कैसे सपोर्ट दे रही है सरकार। तो यहां पर द राष्ट्रीय आरोग्य निधि रन नाम से जो राष्ट्रीय आरोग्य निधि होता है, जो फंड होता है, इसको सेटअप किया गया 1997 में to provide financial support to patients who are below poverty line. क्या बिलो पॉवर्टी लाइन? क्या बिलो पॉवर्टी लाइन यानी गरीबी रेखा से जो नीचे हैं उन लोगों के लिए किया गया है, and are suffering from major life threatening diseases. इनको अगर कोई खतरनाक बीमारियां हैं तो भैया इलाज कैसे कर पाएंगे, पैसा कहां से ला पाएंगे, और इसीलिए बीमारियां जैसे कि cancer, cardiovascular diseases, kidney diseases, orthopaedic problems, इन सभी बड़ी बड़ी बीमारियों के लिए इलाज का सपोर्ट मिले, ये कोशिश इस योजना के जरिए की गई। Financial assistance to such patients is released in the form of one time grant given to the hospital where the patient is undergoing treatment. यानी जिस भी अस्पताल में पेशेंट का इलाज चल रहा होगा वहां पर एक समय का ग्रांट पूरी तरह से दे दिया जाएगा सरकार की तरफ से। ऐसी ये जबरदस्त योजना बनाई गई। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों एक और योजना यहां पर आपको समझ गई होगी। हम पढ़ रहे हैं role of social infrastructure with reference to family. Answer का नाम PRN, पी और हमने दो पॉइंट्स पी से देख लिए। बढ़ते हैं अब आगे दोस्तों, अगला पॉइंट जो निकल करके आता है वो है आर से। यस, Rashtriya Swasthya Bima Yojana. आहा, ये बीमा योजना है, इंश्योरेंस है भैया, राष्ट्रीय लेवल पर ये, ये जो सरकार ने शुरू किया, RSBY was launched in 2008 to provide social health security to workers in the unorganised sector. ये खास तौर पर किसके लिए बनाई गई भाई? उन वर्कर्स के लिए, उन मजदूरों के लिए जो अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में, ऑर्गेनाइज्ड वालों को तो बहुत सिक्योरिटी फिर भी मिल रही थी, लेकिन अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर वालों को जो बीमा नहीं मिलता था उसको देने की कोशिश यहां सरकार ने की। It was initially designed to provide health insurance coverage to below poverty line workers, but now the coverage has been expanded. It covers construction workers, street vendors, licensed railway porters, MNREGA workers, BD workers, ऐसे कई डोमेस्टिक वर्कर्स हैं जिनका यहां पर समावेश किया गया है। और इस Rashtriya Swasthya Bima Yojana के तहत ढेर सारे इनको कंसेशंस और हेल्थ इंश्योरेंस जो है वो प्रोवाइड कराए गए हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये पहला आर से जो पॉइंट निकल करके आया वो आप समझ गए होंगे। बात करें अगले पॉइंट की तो ये जबरदस्त स्कीम है reproductive maternal newborn child and adolescent health. याद रखिए दोस्तों ये पूरी तरह से उन महिलाओं के लिए है जो गर्भवती हैं, उन महिलाओं के लिए जो मैटरनिटी के फेज में है, reproductive फेज में है। India became the first country in the world to launch national family planning programme in 1952। इसका मेन एम क्या था? इसका मेन एम था कि स्लो पॉपुलेशन ग्रोथ हो, इनिशियल ईयर्स के अंदर हम इसमें सफलता प्राप्त करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इसे पहुंचाएं। तो दोस्तों हुआ यूं कि अब इम्यूनाइजेशन की बात करते हैं और वेलफेयर प्रोग्राम के जरिए आज फैमिली प्लानिंग जो है वो अच्छे से हो रही है, not just restricted to family planning और population control but includes measures that help maternal and child care and nutrition programme. ये लाइन इंपॉर्टेंट है, याद रखना कि आज इस योजना के तहत सिर्फ पॉपुलेशन कंट्रोल या पॉपुलेशन ग्रोथ से रिलेटेड नहीं बल्कि हेल्थ से रिलेटेड सुविधा भी देने की कोशिश सरकार कर रही है। Even the immunisation programme is part of family welfare, जहां पोलियो वगैरह के डोजेस दिए जाते हैं बच्चों को, उसी तरह से जो माताएं हैं गर्भवती उनके लिए इंजेक्शन जरूरी जो होते हैं वो दिए जाते हैं। तो प्राइमरी एम, यहां से ब्रैकेट में डाल दीजिएगा, of the programme is to provide integrated health service to women, children and adolescents. तो इस तरह से महिलाओं को, छोटे बच्चों को, नवजात शिशुओं को यहां पर सुविधा देने की कोशिश इस जबरदस्त योजना reproductive जो योजना है एडोलेसेंट हेल्थ की, इसके जरिए की जाती है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आर से ये दूसरा पॉइंट भी आप समझेंगे, जरूर नोट डाउन कीजिएगा। बढ़ते हैं आगे अगले पॉइंट की ओर। PRN में एन से National Health Mission, N एच एम। जी हाँ, N H M national health mission, ये लॉन्च हुआ था 2013 के अंदर और एकदम अफोर्डेबल और इक्विटेबल यानी सबके लिए समान और एकदम क्वालिटी स्टैंडर्ड वाला हेल्थ जो है, हेल्थ केयर जो है वो सर्विस प्रोवाइड करने की कोशिश सरकार द्वारा की गई through the health care infrastructure. The NHM includes the national rural health mission, national rural Health Mission and the National Urban Health Mission as well. Under the NHM, the state governments would have the flexibility to plan and implement the state-specific action plans. The NHM proposes to strengthen the public health care infrastructure through the following measures. तो भैया कुल मिलाकर के मैं आपको बता दूं, अगर आपको इसमें दो लाइंस अच्छे से लिखनी है ना, तो ये जो हमारा National Health Mission है इसकी कोशिश ये रही है कि राज्यों से भी जो है वो हाथ मिलाया जाए और राज्यों के जरिए और ज्यादा जो है हेल्थ केयर सर्विसेज को अफोर्डेबल, इक्विटेबल बनाया जाए और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाया जाए। क्या मुद्दे ध्यान में रखे गए हैं? तो adoption of Indian public health standards, quality improvement देना है भाई, अच्छी क्वालिटी, डिफाइन क्वालिटी स्टैंडर्ड की भाई एग्जैक्ट स्टैंडर्ड क्वालिटी है क्या, आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लोगों को क्या मिलना चाहिए, तो आपके डिफाइन कीजिए स्टैंडर्ड्स क्या होने चाहिए, क्वालिटी क्या होनी चाहिए। Mandatory creation of hospital management societies. और आखिरी में बात करूं दोस्तों तो आखिरी पॉइंट आता है bridging the existing skill gaps in health care personnels. तो कहीं ना कहीं ज्यादा डॉक्टर्स हों, ज्यादा नर्सेस हों और इनके जरिए ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सके हमारी सेवाएं, यही कोशिश सरकार द्वारा की गई है। तो यहां पर इस मिशन में बहुत ज्यादा सफलता भी प्राप्त हुई और स्लोली एंड स्टेडीली देश जो है वो इन मिशंस में सक्सेसफुल हो पाया। आखिरी पॉइंट की यहां पर बात करूं दोस्तों तो इस पॉइंट के अंदर हम देख रहे हैं एन से ही एक और point, national programme for health care of elderly. इस में ये जो वर्ड आता है एल्डरली, यही आपको समझा देता है कि यार एल्डरली यानी कहीं ना कहीं ये सीनियर सिटीजन्स, वृद्ध लोगों के लिए, उनकी सेवा के लिए और उनको अच्छे जो है सर्विसेज हेल्थ केयर के मिल सकें, इसकी कोशिश है। With increase in life expectancy the proportion of the elderly population to total population in India is increasing. Many of the elderly population belonging to low income category with little or no financial support. यानी यार उम्र भी बड़ी है, पैसे का सपोर्ट भी नहीं है, प्रॉब्लम भी बहुत फेस कर रहे हैं, ऐसे लोगों को मदद, ऐसे बुजुर्गों को मदद जो है वो national programme for health care of elderly से मिलेगी। दोस्तों याद रखिए, NPHE was launched in 2010 to address the various health related issues of the elderly population. यानी बोले तो नाम के अंदर ही इसका काम छुपा हुआ है। आसान सा यहां पर ये योजना आप सबके लिए। बढ़ते हैं दोस्तों आगे social infrastructure के आखिरी पॉइंट की ओर। ये है हमारा National Health Policy 2017 में लॉन्च किया था भाई। कुछ ही मुद्दे हैं बहुत जबरदस्त से। Increase life expectancy to 70 years, इस पॉलिसी के जरिए 2025 तक का एक लक्ष्य बनाया गया कि यार एवरेज एक आदमी जिंदा रहता है ना देश में तो वो 70 साल तक तो जीना ही चाहिए। हालांकि हालात आज भी खराब ही हैं, लेकिन 70 साल इनका टारगेट है 2025 तक का, अच्छी से अच्छी सर्विस देकर, हेल्थ केयर सर्विस और फैसिलिटीज देकर। हालांकि कोरोना ने जरूर हमारी हालत और डाउन की है, लेकिन कहीं ना कहीं कोशिशें जारी हैं। Reduce infant mortality rate to 28 per thousand births by यानी हम तो चाहते हैं कि यार एक भी नवजात शिशु ना मरे, एक भी नवजात शिशु को अपनी जान ना खोनी पड़े, हेल्थ केयर फैसिलिटीज इतनी अच्छी हो कि यार एक भी बच्चा अपनी जान ना गंवाए। लेकिन हमारी कोशिश है कि जो रेट हाई है उस इन्फेंट मोर्टालिटी रेट को हम 28 पर लेकर आ जाएं पर थाउजेंड बर्थ बाय 2019। ये कोशिश जारी है और, और कम करने की हम कोशिश कर रहे हैं। बात करें दोस्तों एच आई वी एड्स जैसी बीमारियों की, तो हमने एक टारगेट रखा है और इस टारगेट के जरिए 90% of all people living with HIV know their HIV status, 90% of all people diagnosed with HIV infection receive sustained anti retroviral therapy, therapy उनको दी जाती है। 90% of all people receiving anti retroviral therapy will have viral suppression as well. तो ये सुविधा एच आई वी एड्स के पेशेंट्स के लिए रिड्यूस करने की कोशिश है prevalence of blindness to 0.25 per thousand people by 2025। तो लक्ष्य बड़े बड़े हैं। नेशनल पॉलिसी जो हेल्थ पॉलिसी 2017 में आई, इसके लक्ष्य बड़े हैं और कोशिश है कि 2025 तक जो है, 2025 तक जो है ज्यादा से ज्यादा लक्ष्य को हम पूरा करें। और पॉलिसीज योजनाएं जो हैं वो होती इसलिए हैं कि हम एम्स को, ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर सकें। तो इस पॉलिसी में भी कुछ ऐसा ही है कि हम हेल्थ एक्सपेंडिचर को इंक्रीज करें, सरकार ज्यादा पैसे दे, 2.5% ऑफ जीडीपी टू 2025, और आखिरी में to achieve preventive and promotive health to improve environment by improving environment through Swachh Bharat Abhiyan, substance abuse prevention program, women empowerment etc. तो ये सभी को एक सिंक्रोनाइज्ड वे में प्रेजेंट करते हुए हम चाहते हैं कि हमारी हेल्थ केयर फैसिलिटीज जबरदस्त हो, Family Welfare जबरदस्त हो और हमारा देश जो है social infrastructure में नंबर वन बन जाए। तो इस तरह से उम्मीद करता हूं आपको पूरा आंसर समझ में आ गया होगा दोस्तों। जरूर पॉइंट्स को नोट डाउन कीजिएगा, एकदम अच्छे से नोट डाउन कीजिएगा। हमारा आज का क्वेश्चन जो हमने कंप्लीट किया यहाँ पर, क्वेश्चन बड़ा ही सिंपल सा है, social infrastructure का role with reference to family welfare. Answer का नाम PRN, आंसर का नाम PRN, Pradhan Mantri Swasthya Suraksha Yojana, poor patient financial support, Rashtriya Swasthya Bima Yojana, इसके अलावा reproductive maternal newborn child and adolescent health, इसके अलावा National Health Mission, एन से ही national programme for health care of elderly, यहां पर एल्डरली दिमाग में फिट कर लीजिए, आसान हो जाएगा। और आखिर में National Health Policy 2017। इस प्रकार से एक और आंसर आज हमने कर लिया है कवर। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। जरूर से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स के साथ, और दोस्तों शॉर्ट कोड्स, टिप्स और ट्रिक्स के साथ लिख करके प्रैक्टिस कीजिए। आपकी प्रैक्टिस ही आपके लिए जड़ी बूटी साबित होने वाली है आने वाले एग्जाम्स में। हम दोस्तों ऐसे ही वीडियोस आपके लिए लगातार लेकर आते रहेंगे। कोई भी डाउट हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे मिल जाऊंगा, मेरा आईडी है Rajgor Jayesh we. Do like और शेयर एंड सब्सक्राइब, इस वीडियो को प्यार दीजिएगा और चैनल पर अपना प्यार बरकरार रखिएगा। मिलेंगे फिर एक बार कुछ और नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए do like, share and subscribe.